आज सुबह उठकर मैंने अपना वेट मेजर किया था एंड वो 73.5 आया, जो अच्छी बात है। कुछ सेकंड्स के लिए मेरे मन में थॉट आया कि मुझे 75 केजी वेट करने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन अगर मैं 75 केजी अपना वेट कर दूँ तो फिर मैं कभी भी Instagram पर रील्स अपलोड नहीं कर पाऊँगा। जो फोटोज़ मैं कैप्चर करूँगा वो फोटोज़ भी इतने अच्छे नहीं आ सकते, क्योंकि मेरा बॉडी फैट परसेंटेज 75 पर सिग्निफिकेंटली ज़्यादा लगता है, जिसकी वजह से मैं इतना श्रेडेड नहीं लगता, मेरी फिजिक डेंजरसली कमाल की नहीं लगती। ऑफ कोर्स अच्छी ही लगेगी एंड मेजोरिटी ऑफ द लोगों को मेरी फिजिक 75 केजी पर भी बहुत अच्छी लगेगी, लेकिन ऐसी प्रोबेबिलिटीज़ है कि मेरी फिजिक बहुत अच्छी ना लगे। लेकिन फिर भी मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर मैं 75 केजी अब करूँगा तो फिर मेरा कुछ खास नुकसान नहीं होना चाहिए। पहले जैसा मैं 74 केजी पर दिखता था वैसा शायद अब मैं 75 केजी पर दिख सकता हूँ। ऐसा करने में नुकसान होगा लेकिन बहुत नुकसान नहीं होगा, क्योंकि मेरी मसल्स की मैच्योरिटी पहले से थोड़ी ज़्यादा इंक्रीज हो चुकी है, जिसकी वजह से अब मैं अगर थोड़ा सा वेट पुट ऑन भी करता हूँ तो भी इतना सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं लगता, एंड अगर लगता भी है तो भी वो सिर्फ मुझे ही दिखता है। इस रीज़न की वजह से अब मैं सोच रहा हूँ कि मुझे ऑल आउट जाना चाहिए एक महीने के लिए एंड फिर मैं अपना वेट वापस से डिक्रीज़ कर दूंगा। लेकिन इसमें भी एक प्रॉब्लम है, अगले महीने के पहले वीक के अंदर मुझे फ़ोटोशूट करने के लिए दिल्ली जाना है। सो, उस फ़ोटोशूट में अगर मुझे परफेक्ट दिखना है तो फिर मुझे ऑब्वियसली 73 केजी और 72 केजी मेंटेन करना होगा, क्योंकि फ़ोटोशूट में मैं 75 केजी लेकर नहीं जा सकता, क्योंकि मेरी फिजिक इतनी इंप्रेसिव नहीं लगेगी, मेरा फेस भी इतना अच्छा नहीं लगेगा। सो फ़ोटोशूट में अगर मुझे 100% देना है अपना तो फिर मुझे अपना वेट वापस से डिक्रीज़ करना होगा। अगर मैं 75 केजी अभी कर दूँ तो फिर मैं सिर्फ 20 दिनों के लिए वो वेट को मेंटेन कर पाऊंगा एंड फिर मुझे वापस से 72 केजी पर आना होगा, जिसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि 2 केजी लूज़ करना बहुत ही ज़्यादा इजी है मेरे लिए। मुझे बस 3-4 दिन के लिए अपनी कैलोरीज 200 से 300 डिक्रीज कर देनी है एंड फिर मेरा वेट 72 हो जाएगा। लेकिन इसमें थोड़ा सा रिस्क है, ऐसी थोड़ी सी प्रोबेबिलिटीज़ है कि अगर मैं 75 केजी वेट कर दूं तो फिर क्या अगस्त के फर्स्ट वीक में मेरा वेट 72 केजी पक्का हिट हो ही जाएगा एंड मैं इतना अच्छा लगने ही लगूंगा, क्योंकि अगर मैं नहीं लगा तो फिर फ़ोटोशूट थोड़ा सा बेकार जा सकता है एंड मुझे ऐसी कोई चीज़ नहीं करनी जिससे मेरा फ़ोटोशूट हिंडर हो सके। लेकिन फिर भी ये पॉइंट है कि मैं आसानी से वेट लूज़ कर ही दूंगा, मुझे अपना आपके ऊपर कॉन्फिडेंस है। ओके, सो हम लोग ऐसा करेंगे कि अभी से हम लोग ट्राई करना स्टार्ट कर देते हैं कि 75 केजी पर हम लोग जल्द से जल्द पहुंच जाए एंड फिर उसको हम लोग 26 और 28 डेट्स तक हम लोग कंसिस्टेंट रहेंगे 75 केजी पर एंड फिर हम लोग वापस से अपनी कैलोरीज को डिक्रीज़ कर देंगे एंड वापस से 72 केजी पर आ जाएंगे।
फिर I think मैं बहुत आसानी से अगस्त के पहले वीक में अपनी पीक फिजिक को अचीव कर पाऊँगा। लेकिन 75 केजी बॉडी वेट पर जाने के लिए मुझे नहीं पता कि मुझे कितनी कैलोरीज खानी पड़ेगी, क्योंकि अभी मैं ऑलरेडी 3200 कैलोरीज खा रहा हूँ एंड अभी भी मेरा वेट 74 केजी पर मेंटेन नहीं हो रहा। मैं अगर कोई चीट मील लेता हूँ तो ही वो 74 केजी पर आ सकता है, वरना वो 73 और 73.5 तक रहता है। सो अगर मुझे दो के जी गेन करना हो तो फिर मुझे अराउंड 400 से 500 कैलोरीज इंक्रीज करनी होगी एंड अब ये थोड़ा सा मुश्किल हो चुका है कि मैं उतनी ज़्यादा कैलोरीज इंक्रीज करूँ, क्योंकि मैं ऑलरेडी सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा कंज्यूम कर रहा हूँ एंड अगर मैं क्वांटिटी अब इससे ज़्यादा इंक्रीज करूँगा तो फिर उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हैं। उस साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में हम लोग रात को बात करेंगे। अभी हमें जिम जाना होगा ताकि हम लोग अपने आर्म्स को अच्छे से डिस्ट्रॉय कर सकें। इन टोटल हम लोग चार एक्सरसाइजेस परफॉर्म करेंगे एंड ये चारों एक्सरसाइज में हम लोग अच्छे से प्रोग्रेसिव ओवरलोड करने वाला है, क्योंकि मेरी डायरी के अंदर ऑलरेडी सारा रिकॉर्ड्स है कि इसके पहले के ट्यूसडे के अंदर मैंने कौन से कौन से एक्सरसाइजेस की थी एंड कितने वेट्स एंड कितनी रिपीटेशंस लगाए थे। फुल डे की शुरुआत हम लोग केबल स्कल क्रशर से करने वाला है हमेशा की तरह। एंड नेक्स्ट के थोड़े से आर्म्स के सेशंस में आप लोगों को सेम ही एक्सरसाइज दिखेगी, क्योंकि ये जो चार एक्सरसाइज मैंने पिक की है, इन चारों एक्सरसाइज के अंदर मुझे वेट्स एंड रिपीटेशंस इंक्रीज करना है। जितना हो सके उतना ज़्यादा मैं वेट पुश करने की ट्राई करने वाला हूँ। एंड ये चार पर्टिकुलर एक्सरसाइज मैंने इसलिए चूज़ किया है क्योंकि ये चारों एक्सरसाइज मेरे फेवरेट हैं। सो, जो पहली एक्सरसाइज है ट्राइसेप्स के लिए जो मेरी फेवरेट है, यह है केबल स्कल क्रशर्स एंड दूसरी एक्सरसाइज है ट्राइसेप्स के लिए वो है केबल पुश डाउन्स। ये दोनों ट्राइसेप की मूवमेंट्स ऐसी है जो मैं ऐसा बिलीव करता हूँ कि अगर आप ये दोनों मूवमेंट परफॉर्म करोगे तो फिर आपके ट्राइसेप्स ग्रो होंगे ही। फिर चाहे आप सिर्फ इन दो एक्सरसाइज को पूरी ज़िंदगी भी परफॉर्म करो तो भी आपके ट्राइसेप्स ग्रो होंगे ही। आपको कोई और मूवमेंट्स ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ऑब्वियसली आपको करनी चाहिए क्योंकि उसमें आपको ज़्यादा मज़ा आएगा एंड थोड़ा ज़्यादा थ्रिल बना रहेगा आपके जीवन में। सो मैं ऐसे चीज़ को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ कि आपको सिर्फ यही दो एक्सरसाइज आपको करनी चाहिए ट्राइसेप्स के लिए, लेकिन ये दो एक्सरसाइज के ऊपर मुझे वेट्स इंक्रीज करना है। यही मेन रीज़न है कि क्यों ये दोनों एक्सरसाइज अब नेक्स्ट के कई सारे आर्म्स के सेशन में मैं यही दो एक्सरसाइजेस करने वाला हूँ अपने ट्राइसेप्स के लिए। मैं भी शायद ऐसा हो सकता है कि कुछ आर्म्स के सेशन में मैं कोई और मूवमेंट परफॉर्म करूँ, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम तो यही दोनों एक्सरसाइज रहने वाली हैं। एंड इसके बाद हम लोग जो बाइसेप्स के मूवमेंट्स परफॉर्म करेंगे। उसमें से पहली एक्सरसाइज होगी dumbbell hammer curls. Hammer curls जो एक्सरसाइज है ये बहुत ही फन एक्सरसाइज है, लेकिन अगर आपने थोड़े ज़्यादा साइंटिफिक वीडियोस देखे होंगे तो फिर आपको पता होगा कि बिकॉज हमें मसल्स को स्ट्रेच्ड पोजीशन में रखना होता है, फिर स्लोली इसेंट्रिक मूवमेंट परफॉर्म करनी होती है, इस रीज़न की वजह से ये एक्सरसाइज साइंटिफिकली सबसे बेस्ट एक्सरसाइज नहीं है। ये जो पहला सेट है बाय द वे, इस सेट में मैं 17.5 केजी के डंबल्स को यूज़ कर रहा हूँ एंड मैं मुझे पता है कि मैं स्विंग ले रहा हूँ, मेरी टेक्निक बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन सिर्फ ये पहला सेट था, इसी रीज़न की वजह से मैंने इसमें अपनी टेक्निक को थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ किया था एंड अपनी स्ट्रेंथ गेन करने के ऊपर मैंने थोड़ा सा फोकस किया था, क्योंकि मैं ऐसा चाहता हूँ कि अब जितना हो सके उतनी जल्दी मैं 25 केजी से हैमर कर्ल्स करना स्टार्ट कर दूँ, क्योंकि वो थोड़ा सा इम्प्रेसिव लगेगा सिर्फ इसलिए, दूसरा और कोई रीज़न नहीं है। अगर मैं 25 केजी के डंबल से हैमर कर्ल्स करने लगूंगा तो फिर मैजिकली मेरे बाइसेप्स बहुत ज़्यादा ग्रो नहीं होने वाला। मुझे बस 25 केजी से हैमर कर्ल्स लगानी है, इस रीज़न की वजह से मैंने ये एक्सरसाइज की एंड पहले सेट के अंदर मैंने अपनी टेक्निक को थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ किया, लेकिन ये जो दूसरा सेट है इसमें आप देख सकते हो कि मेरी टेक्निक ऑन पॉइंट है, मैं कंट्रोल्ड वे में नीचे जा रहा हूँ, स्विंग बिल्कुल भी नहीं ले रहा एंड इसके अंदर मैंने 15 केजी के डंबल्स यूज़ किए थे। बाकी के जो दो सेट्स हम लोगों ने लगाए थे उन दोनों सेट्स के अंदर हम लोगों ने 15 केजी के डंबल्स यूज़ किए थे। एंड अगर आप हैमर कर्ल्स करते समय 10 केजी और 12 केजी को यूज़ करते हो तो फिर उसमें कोई शर्माने की बात नहीं है, आप उन डंबल्स को भी यूज़ कर सकते हो। बस ध्यान रखना कि आप अपने वेट्स एंड अपने रिपीटेशंस को ट्रैक कर रहे हो ताकि आप धीरे धीरे वेट्स को इंक्रीज़ कर सको, क्योंकि मुझे ऐसा लगता नहीं है कि आपको 12.5 केजी से पूरी ज़िंदगी हैमर कर्ल्स एक्सरसाइज करनी होगी, क्योंकि वो थोड़ा सा वीक लगेगा, आपको वीक रहने की ज़रूरत नहीं है। आपको बहुत ही सिंपल चीज़ें करनी है अपने स्ट्रेंथ को इंक्रीज़ करने के लिए, जो है एक वर्कआउट डायरी बनानी है, जो अभी तक अगर आपने नहीं बनाई तो फिर बना देना, क्योंकि अब ऑलरेडी 5 से 10 दिन हो चुके हैं कि मैं इस वर्कआउट डायरी को कॉन्स्टेंटली प्रमोट कर रहा हूँ। दूसरी एक्सरसाइज जो मैंने बाइसेप्स के लिए चूज़ की है वो है प्रीचर कर्ल्स। पहली एक्सरसाइज हमारी बाइसेप्स के लिए हैमर कर्ल्स रहेगी एंड दूसरी एक्सरसाइज प्रीचर कर्ल्स रहेगी। ये दोनों एक्सरसाइज हम लोग बाइसेप्स के लिए हर एक आर्म्स डे में लगाएंगे, क्योंकि ये दोनों एक्सरसाइज सबसे बेस्ट है।
कॉम्बिनेशन भी अच्छा है। टेक्निकली कॉम्बिनेशन अच्छा नहीं है, लेकिन मेरे लिए ये कॉम्बिनेशन अच्छा है क्योंकि because hammer curls दुनिया में सबसे बेस्ट एक्सरसाइज नहीं है बाइसेप्स के लिए, लेकिन preacher curls one of the सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है बाइसेप्स के लिए। बाय the way अभी मैं रेस्ट ले रहा हूँ प्रीचर कर्ल्स में, मैं बस इंतज़ार कर रहा हूँ कि कब मेरे बाइसेप्स थोड़ा सा रिकवर हो जाए एंड मैं वापस से अपना वर्किंग सेट लगा पाऊँ। अभी मैंने वार्म सेट लगाया था एंड ये मेरा वर्किंग सेट है। एंड अगर आप मैं भी शायद आप नोटिस नहीं कर पा रहे होंगे, लेकिन इसमें मैंने अपनी बॉडी को थोड़ा सा पीछे धकेला हुआ है एंड मैं थोड़ा सा पीछे की साइड सो रहा होता कि जब मेरे हाथ नीचे की साइड जाए तब मैं और भी ज़्यादा बड़ा स्ट्रेच फील कर सकूँ। अगर आपने भी कभी इस तरह से प्रीचर कर्ल्स नहीं की है तो फिर आप भी एक बार ट्राई कर सकते हो। इसमें जब आपके हाथ नीचे जाएंगे तो फिर आपको बहुत अच्छा स्ट्रेच फील होगा। एंड जैसा कि सारा टेक्निकल साइंटिस्ट बोलते हैं कि स्ट्रेच्ड पोजीशन में हमारे मसल्स सबसे ज़्यादा ग्रो होते हैं, जो प्रोबेबली सच है। सो आपको भी ट्राई करनी चाहिए कि आप हर एक एक्सरसाइज में जितना हो सके उतने ज़्यादा अपने मसल्स को स्ट्रेच्ड पोजीशन में आइसोलेट करो। आई I mean mean, आपको होल्ड करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको वो मूवमेंट धीरे परफॉर्म करने की ज़रूरत है। अब हम लोग पोजिंग कर रहे हैं एंड uh, मेरी फिजिक डेंजरसली श्रेडेड नहीं लग रही, जिसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हम लोग हर रोज़ जितने श्रेडेड नॉर्मली लगता है उतने श्रेडेड हम लोग हर रोज़ नहीं लग सकते, क्योंकि कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि हमारे वाटर लेवल थोड़ा सा अप होंगे, थोड़ा ज़्यादा वाटर होल्ड किया होगा एंड फ्रंट डबल बाइसेप्स कुछ ज़्यादा ही अच्छा लग रहा है। मेरे आर्म्स में आज कुछ ज़्यादा ही अच्छा पंप आया था, जो नई बात नहीं है क्योंकि आर्म्स भी मेरे एक जेनेटिक स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। जिस तरह से मेरे लैट्स अच्छे हैं उसी तरह से मेरे आर्म्स बहुत अच्छे हैं। सो आर्म्स में पंप बहुत अच्छा आया है, जिसकी वजह से मेरे रेयर डेल्ट्स के एग्जिस्टेंस ऑलमोस्ट खतरे में लग रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, हम लोग रेयर डेल्ट्स के ऊपर अब बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं एंड हर एक शोल्डर डे में हम लोग ट्राई ऐसा भी करते हैं कभी-कभी कि हम लोग दो एक्सरसाइज लगाए रेयर डेल्ट्स की, क्योंकि वो कुछ ज़्यादा ही पीछे रह गए हैं। Lat spread by the way मेरा इसलिए बहुत अच्छा लगता है क्योंकि मेरे जो लैट्स के इंसर्शंस है वो नीचे की साइड है, इसलिए जब मैं बैक लैट स्प्रेड करता हूँ तो मेरे लैट्स एंड मेरी पूरी बैक बहुत ही ह्यूज लगती है।
आज एक इंटरेस्टिंग चीज़ हुई थी, बिकॉज मेरे भाई ने दूध की क्वांटिटी इंक्रीज़ की है, इस रीज़न की वजह से आज दूध ख़त्म हो गया था। सो मैं दूध लेने के लिए गया था एंड उस स्टोर में एक आंटी एंड उसके साथ एक बच्ची थी। तो फिर मैं चलकर उस स्टोर तक जा रहा था एंड फिर उस बच्चे ने बोला, इस तरह से पॉइंट किया मेरे ऊपर एंड हंसते हंसते बोल रही थी कि मम्मी आ छोकरो बहुत ताकतवर है, ऐसी कुछ चीज़ बोले थे। एंड हिंदी में इसका मतलब है कि वो लड़का बहुत ही ताकतवर है। एंड फिर ये चीज़ सुनकर मैं एंड उनकी मम्मी हम दोनों हंस रहे थे। वो एक बहुत प्यारा मोमेंट था। जिन भी लोगों को वेट लॉस करने में दिक्कत आती है, वो लोग अगर ऐसा कुछ बोलते हैं कि बिकॉज उन लोगों का एनवायरनमेंट ऐसा है, इस रीज़न की वजह से उनका वेट वो लोग डिक्रीज़ नहीं कर पाते, तो फिर वो लोग थोड़ा सा सच बोल रहे हैं, क्योंकि एक्चुअल में आपका एनवायरनमेंट कुछ ज़्यादा ही डिपेंड करता है कि आपकी बॉडी किस तरह से रहेगी। सो फॉर एग्जांपल, अगर आप कॉन्स्टेंटली ट्रैवल करते हो एंड हर बार होटल में ही खाते हो, क्योंकि आपको बार बार बिजनेस मीटिंग्स में जाना पड़ता है एंड आप अपने घर पर हर रोज़ नहीं खा सकते। पूरे महीने में आप सिर्फ पाँच या छः दिन ही घर पर खाना खाते होंगे एंड बाकी के दिन आप होटल में खाना खाते हो, होटल में ही स्टे करते हो, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हो। तो फिर अगर आपका एनवायरनमेंट कुछ इस तरह का है तो फिर इस सुनने में थोड़ा सा ऑब्वियस लगता है कि उस आदमी का वज़न थोड़ा ज़्यादा ही होगा एंड वो ओबीस ही होगा। ऑफ कोर्स अगर वो ट्राई करे कि वो बाहर जाकर सारी फालतू की चीज़ें ना खाने लगे एंड अपने मेंटली एंड फिजिकली थोड़ा सा अपने आप को कंट्रोल करने की ट्राई करे तो फिर उसका वेट इंक्रीज नहीं होगा। लेकिन जनरली एनवायरनमेंट के हिसाब से ऐसी सारी चीज़ें होती रहती है। अगर आप ऐसे स्टेट्स है एक्चुअल में, जैसे स्टेट्स में अगर आप जाते हो तो फिर उसमें आपको बहुत स्किनी लड़के ही दिखेंगे एंड सब लोग बहुत स्किनी ही होंगे, सबके सिक्स पैक एब्स होंगे, हाथों में वेन्स होंगी एंड नेचुरली थोड़ा सा मसल्स होंगे, क्योंकि वो स्टेट्स इतने रिच नहीं होते, उनके पास इतनी ज़्यादा सप्लाईज नहीं होती कि वो लोग अच्छी अच्छी चीज़ें हर बार खा सकें। सो, अगर आपके पास फूड की सप्लाई ही कम है सो ऑटोमेटिकली आप कम खाना खाना लगते हो, जिसकी वजह से आप ओबीस बन ही नहीं सकते। अगर आपको वज़न गेन भी करना है तो भी आपको दिक्कतें होगी, क्योंकि अब महंगी चीज़ें अफोर्ड नहीं कर पाते। लेकिन अब मेन दिक्कत ये आ रही है कि पूरे हिस्ट्री के टाइम पीरियड में अभी का ये जो एरा चल रहा है, इस एरा के अंदर फूड को लेना सबसे ज़्यादा इजी है।
अभी फूड सबसे ज़्यादा एक्सेसिबल है एंड इस रीज़न की वजह से ज़्यादा से ज़्यादा लोग ओबीस बनते जा रहे हैं। एक एनालॉजी भी है कि मान लीजिए कि आपको जो भी फूड जब भी खाना हो वो फूड आपके पास आ सकता है। जब भी आपका मन करे कुछ भी खाने का तब बस आप एक क्लिक के ऊपर खाना ऑर्डर कर सकते हो। अगर आपका मन कुछ और करे कि मुझे अभी आपके सामने जो भी चीज़ पड़ी है वो चीज़ अगर आपको नहीं खानी तो फिर आप दूसरी चीज़ खा सकते हो। अगर आपके पास इतने ज़्यादा ऑप्शंस अवेलेबल रहता है तो फिर ये ऑब्वियस है कि कोई भी आदमी बहुत आसानी से ओबीस बन सकता है। ओबेसिटी कुछ ज़्यादा ही आसान बन चुकी है एंड इस रीज़न की वजह से सारे लोग ओबीस बनते जा रहे हैं। ऑल्दो ये बात अच्छी है कि इंडिया सबसे टॉप पर नहीं है ओबेसिटी के लेवल पर, वो अभी भी अपने आप को थोड़ा सा मेंटेन कर रहा है, लेकिन कब तक कर पाएगा। जस्ट because कुछ चीज़ इजी है इसका मतलब ये नहीं है कि हम लोग कंट्रोल ही ना करें। एटलीस्ट हमें इतना ट्राई करना चाहिए कि हम लोग मोटे ना होते जाएं। एंड इसके लिए कुछ सिंपल स्टेप्स फॉलो करना होता है। लाइक अगर आपको strict training and diet follow नहीं भी करना है तो भी उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि अगर आप सिर्फ पूरे महीने में 2 से 3 बार अपना वेट अगर मेजर करते हो तो भी आपको पता चलता रहेगा कि आपका वेट कितना इंक्रीज हो रहा है, जिसकी वजह से जब भी आपको ऐसा लगे कि ओके पिछले महीने मेरा 70 केजी वज़न था एंड इस महीने मेरा वज़न 72 केजी हो चुका है, 2 केजी इंक्रीज हुआ है, दुनिया तबाह नहीं हो रही। सो, अगर मैं थोड़ा ज़्यादा चलने लगूंगा एंड थोड़ा कम खाना खाऊंगा तो फिर ये जो मैंने 2 केजी एक्स्ट्रा वेट गेन किया है ये 2 केजी मैं वापस से लूज़ कर पाऊँगा, कुछ बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर आप पूरे महीने में एक बार भी अगर अपना वेट मेजर नहीं करते हो तो फिर आपको ये पता ही नहीं चलता कि आपका वेट कितना इंक्रीज़ हुआ है, जिसकी वजह से एक साल बाद जब किसी को कोई बीमारी होती है तब उनको पता चलता है कि उनका वेट 10 केजी से इंक्रीज़ हो चुका है पूरे साल में। ऑफ कोर्स आपका वज़न 10 केजी से इंक्रीज़ हो चुका है। अगर आप अपने वेट को बिल्कुल भी ट्रैक नहीं करोगे तो फिर आप क्या एक्सपेक्ट करते हो अपनी बॉडी के पास से? कॉन्स्टेंटली आप अपने आप को फालतू की चीज़ें खिलाए जा रहे हो और फिर एक साल बाद जब आपको बीमारी होती है तब आप वापस से अपने कॉन्शियसनेस में आते हो एंड फिर अपनी देखभाल करने की ट्राई करते हो एंड फिर वापस आप मिजरेबली फेल हो जाते हो क्योंकि आप कुछ ज़्यादा ही तबाह कर दी है आपने अपनी बॉडी को एंड आपके पास अब इतना नॉलेज भी नहीं है कि किस तरह से आप ये एक्स्ट्रा 15 केजी डिक्रीज कर सको। सो अब आपको प्रोफेशनल न्यूट्रिशनिस्ट के पास जाना होगा, जो न्यूट्रिशनिस्ट आपको बोलेंगे कि पूरे दिन में आपको सिर्फ बॉइल्ड मूंग एंड चने खाने हैं, फिर रात को आपको सोने से पहले एप्पल साइडर विनेगर पीना है, सुबह उठने के बाद आपको डायरेक्टली एक गिलास नींबू पानी पीना है। पूरे दिन में अगर आप यही डाइट फॉलो करोगे तो फिर आपका वेट लॉस हो जाएगा। वेल ऑब्वियसली आपका वेट लॉस होगा, लेकिन ये सबसे बेस्ट वे नहीं है वेट लॉस करने का। अब बेसिकली अपनी बॉडी को वापस से डिस्ट्रॉय कर रहे हो, इसलिए सारी चीज़ें जब हद से ज़्यादा बेकार हो जाए उससे पहले ही उन सारी चीज़ों को बचा लेना चाहिए। एंड आपकी बॉडी तो आपके कंट्रोल में भी है, आपके पास ये ऑप्शन है कि आपको उसको ये चीज़ दिलवानी है या ये चीज़ दिलवानी है। अगर आप सिर्फ तीन चार महीनों के लिए भी अच्छे डिसीजंस बनाओगे तो फिर आपकी बॉडी ठीक ठाक दिख सकती है। अगर आप तीन चार साल के लिए अच्छे डिसीजंस बनाते हो तो फिर <laughs> आपकी बॉडी कमाल के दिख सकती है। ने लेकिन हर संडे को मैकडोनल्ड्स में जाकर खाना ज़रूरी है। एंड फिर वेनसडे को because job के अंदर किसी तरह की पार्टीज़ होती है, क्योंकि लोग कुछ ज़्यादा ही फ्री रहते हैं पूरे वेनसडे को, इसलिए हम लोगों को वेनसडे भी बाहर जाकर खाने की ज़रूरत पड़ती है। फिर फ्राइडेज़ को कॉफ़ी के साथ अगर कुछ और ना ले तो फिर उसमें मज़ा नहीं आता, क्योंकि कॉफ़ी से पहले कुछ चीज़ें खाना ज़रूरी है। सो खाने के अंदर अगर हम लोग कुछ फास्ट फूड्स खा लें तो फिर उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि उसके बाद हम लोगों ने कॉफ़ी पी है जो हमारे मेटाबॉलिज्म के लिए अच्छी है। सो because मैं अपना मेटाबॉलिज्म फास्ट कर रहा हूँ, इस रीज़न की वजह से जो भी कैलोरीज मैंने ज़्यादा ली होगी वो सारी कैलोरीज वैसे भी डिक्रीज़ होने ही वाली है। सो क्या फ़र्क पड़ता है। <laughs> बेवकूफ़।